नमस्कार। मॉर्निंग पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। Hi this is Ajay Kedia. सबसे पहले अगर हम देखें तो ये हफ्ते का डेटा पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, because पिछले हफ्ते भी हमने देखा था कि मोमेंटम काफ़ी ज़्यादा था। ये हफ्ते में भी अगर हम देखें तो डेटा पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस डेटा पॉइंट को मैं कंसोलिडेट करने के लिए फॉरेक्स फैक्ट्री पे जाता हूँ और यहाँ पे जो अनवांट या हम बोल सकते हैं लोअर इम्पैक्ट जो डेटा है उसको मैं हटा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट डेटा ये हफ्ते में क्या-क्या है। तो खास करके आप देखेंगे तो आज के सेशन में हम देखेंगे बैंक ऑफ जापान के गवर्नर उदेदा की स्पीच रहेगी, साथ में यूके से कंस्ट्रक्शन पीएमआई के नंबर जो थोड़े बहुत इंप्रूव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। मंगलवार के दिन एफओएमसी मेंबर की स्पीच रहनी है और साथ में बुधवार को भी अगर हम देखें तो फेड चेयरमैन पावेल की स्पीच रहनी है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट मार्केट पे इम्पैक्ट डाल सकता है। इसके अलावा थर्सडे को चाइना से सीपीआई और पीपीआई के नंबर है जो फिर से गिरावट दिखा रहे हैं और जब भी ऐसी गिरावट आती है तो बेस मेटल और कच्चे तेल के लिए ये अच्छी न्यूज़ नहीं होती है। वहीं अगर हम थर्सडे को देखते हैं शाम को सात बजे अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम है, यहाँ पे हम स्टेबल देख रहे हैं। साथ में ईसीबी प्रेसिडेंट की स्पीच शुक्रवार को अगर हम देखें तो फेड पावेल की स्पीच आनी है, साथ में यूके से जीडीपी के नंबर है जो अभी भी नेगेटिव, जिसके चलते पाउंड में हम गिरावट कंटिन्यू आते हुए देखेंगे क्योंकि प्रिलिमिनरी जीडीपी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर भी नेगेटिव में घुटते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं चाइना से न्यू लोन की अगर हम बात करें तो एक भारी भरकम गिरावट है जो 2310 बिलियन से गिर के 650 बिलियन हो रहा है। ये कहीं ना कहीं बेस मेटल के लिए दबाव भरा रहेगा। तो ये वाले हफ्ते में अगर हम देखें तो कच्चा तेल और बेस मेटल में एक मोटा मोटी गिरावट है डेटा पॉइंट को देखते हुए। नो डाउट गवर्नमेंट कुछ ना कुछ कोशिश करेगी इस चीज को उभारने की, तो वो हम देखेंगे कैसे इंपैक्ट देगा। इसके अलावा भी अगर हम बात करें तो फ्राइडे के दिन कंज्यूमर सेंटीमेंट का डेटा खराब आता हुआ दिखाई दे रहा है। इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन का नंबर अभी भी 4.2 पे है, जो लिटिल बिट कंसर्निंग हम बोल सकते हैं कि यूएस के लिए रहेगा, क्योंकि इससे पहले भी फेड के मीट में हमने देखा कि जैसे पहले हॉकी स्टोन हुआ करता था वैसा है नहीं मार्केट में। आज नो डाउट एफओएमसी मेंबर को की स्पीच रहेगी, इसके अलावा कोई मेजर डेटा पॉइंट नहीं होने की वजह से मार्केट एक साइडवे रहने की उम्मीद है। नो डाउट यूरो जोन से सर्विस पीएमआई के नंबर आने हैं जो कहीं ना कहीं खराब है, जो बेस मेटल, यूरो और जीबीपी इनको दबाव में रखेगा। डेटा पॉइंट के अलावा भी अगर हम देखें कुछ नए अपडेट्स तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉलेटिलिटी कभी कंटिन्यू करेंसी में चल रहा है। जर्मन के नेक्स्ट जर्मनी के नेक्स्ट इलेक्शन कैंपेन है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, क्योंकि 2023-24 जो है वो इलेक्शन वाले ईयर्स बोल सकते हैं हम लोग, क्योंकि 2024 में यूएस के इलेक्शन है और कहीं ना कहीं हम 90 कंट्रीज में इलेक्शंस देख रहे हैं जिसका इम्पैक्ट मार्केट पे पड़ता हुआ दिखाई देता है, पॉलिसीज पे पड़ता हुआ दिखाई पड़ता है। सबसे पहले फिनविक्स की अगर हम बात करते हैं तो आप देख सकते हैं विक्स में विक्स में कहीं ना कहीं एक ड्रॉप दिखा रहा है और विक्स में ड्रॉप आने का मतलब है जो कंसर्न है, चिंताएँ हैं, वो कम हुई है और कम होने की वजह से हम देख सकते हैं इक्विटी मार्केट को एक अच्छी खासी रिकवरी हमने पिछले दो तीन सेशंस में बनते हुए देखी है। एक बड़े गिरावट के बाद ये मुख्य कारण है। वहीं कच्चे तेल की अगर हम बात करते हैं तो कच्चे तेल में आप देख सकते हैं मार्केट 81 डॉलर के करीब डब्ल्यूटीआई और 85 के ऊपर ब्रेंट ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। हमने देखा था कि पिछले हफ्ते जिस ढंग से डिप्लोमेटिक एफर्ट्स लगाया जा रहा था कि इसराइल जो ग्राउंड इन्वेजन कर रहा है उस चीज़ को हम रोक सकें, जिसके बाद रिजल्टेंट हमने देखा कि कच्चा तेल वैसे गिरा ही है ओवरऑल लड़ाई के समय में भी, और कच्चा तेल जब गिर रहा है तो आप ये मान के चलिए कहीं ना कहीं जो कंसर्न्स है वो कूल ऑफ हो रहे हैं, क्योंकि जब लड़ाई चल रही है तो आप मान के चलिए कि गिरावट तो नहीं आनी चाहिए, लेकिन फिर भी अगर गिरावट आ रही है तो इसका मतलब है जो कंसर्न्स है वो कम हुए हैं। तो कच्चे तेल में पिछले हफ्ते में हमने देखा था कि एक शार्प ड्रॉप लेता हुआ दिखाई दिया शुक्रवार के सेशन में। उससे पहले हमने 82.46 तक के भी लेवल बनते हुए देखे। जो शार्प पुल बैक आया है वो मोस्टली हमने देखा कि जो लेबर डिपार्टमेंट की रिपोर्ट आई थी जहाँ पे बताया गया था weaker than expected job market है अक्टूबर मंथ में, जिसके चलते हमने ये फॉल आते हुए देखा। साथ में हमने देखा फेड चेयरमैन की जो स्पीच थी वहाँ पे हमने फर्दर रेट हाइक नहीं होते हुए देखा था, जिसकी वजह से भी हम देख रहे हैं कि आगे जाके थोड़ा वरीसम है एनर्जी डिमांड को लेकर। चाइना से तो नंबर हमने पहले ही खराब आते हुए देखा है। साथ में हमने देखा थोड़ा बहुत हमास अटैक जो इसराइल पे है उसका एक बीच-बीच में रुक रुक के एक सपोर्ट मिल रहा है, बट कुल मिला के अगर हम बात करें तो टेक्निकली थोड़ा ओवरसोल्ड में जाता हुआ दिखाई दे रहा है कच्चा तेल, और उम्मीद है कि यहाँ से थोड़ी बहुत रिकवरी बन सकती है। वहीं सोने की अगर हम बात करें तो सोने के अंदर हमने देखा कि प्राइजेस के अंदर एक अच्छा खासा पुल बैक मार्केट में बना है और आज भी अगर हम देखें 2000 डॉलर के बिल्कुल करीब फ्यूचर ट्रेड कर रहा है और चांदी भी लगभग 23-30 के आसपास ट्रेड करते हुए दिखाई दे रही है। शुक्रवार के सेशन में हमने देखा कि प्राइजेस के अंदर एक अच्छा खासा पुल बैक आता हुआ दिखाई दिया है। जिस ढंग से डॉलर इंडेक्स में और बॉन्ड यील्ड में एक जबरदस्त गिरावट है, आज भी आप देखेंगे डॉलर इंडेक्स तो डॉलर इंडेक्स इस वक्त 105 के नीचे अच्छे से ट्रेड कर रहा है और जब भी डॉलर इंडेक्स में गिरावट आती है आप मान के चलिए कि पूरे कमोडिटी मार्केट को सपोर्ट मिलता है। रिजल्टेंट आज आप देखिए, चाहे हम सोयाबीन की बात करें, सोयाबीन में सोया मील बढ़ने के दूसरे कारण भी है, बट कॉर्न, वीट, इन सब में हमने मोटा मोटी सभी कमोडिटीज में तेजी बनते हुए देख पा रहे हैं। तो सोने की अगर बात करें तो जो डॉलर इंडेक्स में गिरावट है 105 के नीचे लुढ़कता हुआ दिखाई दे रहा है डॉलर इंडेक्स, और बॉन्ड यील्ड में भी गिरावट है जो कहीं ना कहीं सोने को सपोर्ट दे रहा है। नो डाउट लड़ाई आगे नहीं बढ़ पा रही है, जिसका एक नेगेटिव असर गोल्ड पे, क्योंकि वॉर प्रीमियम जो होता है वो कम होने की उम्मीद है, लेकिन as of now market consolidate कर रहा है और जब तक 2010 के ऊपर गोल्ड नहीं निकलता है मार्केट एक दायरे में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है। चांदी में भी हमने मल्टीपल ऑफ टाइम देखा, साढ़े तेईस के ऊपर जा नहीं रहा है प्राइजेस, साढ़े तेईस से साढ़े बाईस के बीच में ही कंसोलिडेट करता हुआ दिखाई देगा। थोड़ा ट्रेड संभल के कीजिए ये हफ्ते में। कभी भी एक ध्यान रखिए, जब भी एक्सपायरी आती है तो कहीं ना कहीं सोने और चांदी में एक बार गिरावट आती है। आप चांदी की एक्सपायरी देखिए ये साल की जब जब चांदी में एक्सपायरी आई है तब तक गोल्ड में चांदी में सबसे बड़ी गिरावट देखी है। तो एक उम्मीद है कि चांदी की एक्सपायरी वाले मंथ है बीस दिन बच गए हैं, इसमें एक करेक्शन जरूर आना चाहिए। उस करेक्शन के बाद भले ही हम लेके चल सकते हैं, बट टाइम बीइंग मार्केट एक करेक्शन पे ड्यू है। कुछ इकोनॉमिकल डेटा पॉइंट्स पे अगर हम आ जाते हैं, सबसे पहले इकोनॉमिकल के बाद कमोडिटी के पॉइंट पे, तो पहले हम ग्लोबल न्यूज़ लेंगे फिर डोमेस्टिक न्यूज़ लेंगे। तो ग्लोबल न्यूज़ की अगर हम बात करते हैं तो ग्लोबल न्यूज़ के अंदर रिसेंटली हमने देखा जापान से जो सर्विस पीएमआई के नंबर रिवाइज होकर अपसाइड आए हैं, जिससे उम्मीद है कि जेपीवाई को एक सपोर्ट मिले। बट कुल मिलाकर अगर मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ की बात करें तो ग्लोबल मार्केट में मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी में कोई सुधार आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। गैसोलीन के प्राइजेस के अंदर हमने दो परसेंट से ज़्यादा की गिरावट पिछले हफ्ते आते हुए देखी, जिस ढंग से कच्चे तेल में गिरावट है। कंसर्न है ओवर सप्लाई को लेकर जियोपॉलिटिकल कंसर्न जरूर मिडिल ईस्ट में बना है, बट अब काफी हद तक ईज आउट है। इन्वेंट्री लेवल बढ़े हुए हैं, जिसका रिजल्टेंट हमने देखे कच्चे तेल में भी गिरावट थी और नेचुरल गैस में भी अगर हम देखें इस वक्त भी तो मार्केट गैप डाउन ओपन होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कच्चे तेल में तो वो भी हमने एक रिकवरी बनते हुए देखी लोअर साइड से। नेचुरल गैस के अंदर हमने कंटिन्यू फॉल आते हुए देख पा रहे हैं, क्योंकि ईयू यूरोपियन नेचुरल गैस के फ्यूचर्स में जहां पे हमने तीन परसेंट की गिरावट शुक्रवार को देखा, उसी के रिजल्टेंट आज नेचुरल गैस में हम एक वीकनेस के साथ देखेंगे। चांदी की अगर बात करें तो चांदी में एक अपवर्ड मोमेंटम हमने आते हुए देखा, प्राइजेस तेईस डॉलर के ऊपर मेंटेन है, जिस ढंग से डॉलर और बॉन्ड यील्ड में गिरावट है। फेड के जो टाइटनिंग साइकिल है उसी को देखते हुए हमने चांदी और सोना दोनों में ही हमने अपडेट आते हुए। वहीं एल्यूमिनियम की अगर बात करें तो दो, दो महीने के लो पे बाईस सौ पच्चीस डॉलर पे इस वक्त ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस ढंग से हमने देखा सप्लाई कंसर्न है वो प्राइजेस को सपोर्ट देगा, लेकिन डिमांड कंसर्न। बट एक चीज ध्यान रखिए, कभी भी विंटर्स होती है तो यूएस, यूरोप और चाइना, ये तीन कंट्री, इनफैक्ट इंडिया में भी अगर आप देखोगे तो पॉल्यूशन लेवल, आप रोज न्यूज, आज का न्यूज़पेपर उठा के देखिए, आपको दिखेगा कि दिल्ली, मुंबई, इन सब में पॉल्यूशन लेवल शार्पली बढ़ रहा है, जिसके लिए कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी को रोका गया है। सिमिलरली चाइना के अंदर और यूरोप के अंदर पॉल्यूशन लेवल बढ़ने की उम्मीद है विंटर्स में, जिसके चलते चाइना और यूरोप कहीं ना कहीं स्मेल्टिंग एक्टिविटी पे बैन लगा दिया जाएगा। ये पिछले चार पांच साल से हो रहा है, नया चीज नहीं बता रहा हूं मैं, आप उठा के देखिए बुक्स को तो आपको दिखाई देगा। और जैसे ही ये न्यूज आएगी एल्यूमिनियम को एक सबसे पहले एक बूस्टअप मिलेगा। नो डाउट डिमांड नहीं है लेकिन सप्लाई कार्टलमेंट है, उसकी वजह से प्राइजेस पे एक अच्छा प्रभाव मिल सकता है। सोयाबीन के प्राइजेस में हमने एक अच्छा खासा जंप देखा, जिस ढंग से चाइना अब धीरे-धीरे इकोनॉमी को संभालने की कोशिश करेगा और साथ में वेदर कंडीशन जो हम ब्राजील की बात करें, यहाँ पे कुछ कंसर्निंग है जिसके चलते सोयाबीन को अच्छा सपोर्ट मिला हुआ है। चाइना के सोयाबीन इंपोर्ट्स की अगर बात करते हैं तो फोर्थ क्वार्टर काफी अच्छा माना जा रहा है, जहाँ पे रिकॉर्ड हम बोल सकते हैं इंपोर्ट होने की उम्मीद है। पॉजिटिव आउटलुक बताया जा रहा है एक्सपोर्ट को लेकर। और यूएस एग्रीकल्चर इंडस्ट्री के रिप्रेजेंटेटिव ने एंगेज है चाइना के काउंटर पार्टी बीजिंग में, जहाँ पे अनाउंसमेंट करने की बात हो रही है एग्रीकल्चर ट्रेड। तो चाइना और एग्री कमोडिटी काफी पुराना हम बोल सकते हैं, जहाँ पे ट्रेड वॉर अगर आपको ध्यान हो तो 18-19 में यूएस और चाइना के बीच में ट्रेड वॉर भी चल रहा था। यहाँ पे एग्रीकल्चर कमोडिटी को इंपोर्ट की बात की थी चाइना ने, तो इस बार कॉटन, सोयाबीन और बाकी काफी कमोडिटीज है जो चाइना इस बार ले सकता है, जिसके ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए। वहीं स्टील की बात करें, स्टील में हमने एक सपोर्ट आते हुए देखा, जिस से चाइना गवर्नमेंट ने एक बजट डेफिसिट में एकोमोडेशन करने के लिए वन ट्रिलियन युआन का इन्फ्यूजन किया है। इसके अलावा कुछ एग्री कमोडिटी की अगर हम बात कर लेते हैं तो मस्टर्ड के अराइवल, मस्टर्ड सीड के जो अराइवल्स है वो बढ़ना चालू हुए हैं क्योंकि नई सोइंग सामने है। कॉटन की अगर बात करते हैं तो 23-24 के जो आउटपुट है वो 15 साल के लो पे पहुँच चुका है। सीआईआई की रिसेंट रिपोर्ट ने बताया है कि एल नीनो की वजह से और अगले साल भी सुपर एल नीनो की वजह से इंपैक्ट पड़ता हुआ दिखाई देगा। वहीं आरबीआई की जो गोल्ड होल्डिंग है वहां पे हमने 7.1 टन से बढ़ोतरी होते हुए देखी है सितंबर मंथ में। महाराष्ट्र शुगर मिल्स को पेमेंट्स जो है वो 99.7% ड्यूज है वो अभी भी बाकी हो रहा है, जिसके चलते अभी शुगर के प्राइसेस में काफ़ी मूव हो रहा है, जिसकी वजह से ये न्यूज़ मार्केट में बनते दिखाई दे रही है। Weak export demand as of now बना हुआ है, जो रिसेंटली हमने इसराइल वाला कंसर्न देखा था उसकी वजह से। Now will start with chartically price movement के कैसा हमें दिखाई दे रहा है। क्विकली मैं सबसे पहले सोने से स्टार्ट करता हूँ। सॉरी, सोने से पहले हम डॉलर इंडेक्स देखते हैं। डॉलर इंडेक्स में एक भारी गिरावट के बाद मार्केट सपोर्ट, देखिए मैंने पहले से ही चार्ट बना रखा था, अब यहाँ से डॉलर इंडेक्स ये हफ्ते के डेटा पॉइंट की वजह से थोड़ा बहुत जंप दिखा सकता है, बट कुल मिला के 200 मूविंग एवरेज की तरफ आता हुआ दिखाई देगा। नेगेटिव क्रॉसओवर है, हाई वॉलेटिलिटी मेंटेन है, डॉलर की गिरावट की वजह से बुलियंस को सपोर्ट मिलेगा, बट अब इतनी बड़ी गिरावट के बाद एक पुल बैक मिलना पॉसिबिलिटी है। तो डॉलर इंडेक्स में आपको नजर रखना है। डॉलर इंडेक्स में कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो एक छोटा पुल बैक पॉसिबल है। इस छोटे पुल बैक के बाद ही मार्केट में अल्टीमेटली मार्केट गिरावट दिखाता हुआ दिखाई दे सकता है। डॉलर के बाद अगर हम आते हैं तो इंटरनेशनल गोल्ड जो स्पॉट 1990 के करीब ट्रेड कर रहा है, नई तेजी के लिए we need to break this range जो 2010 का है, तो 2010 के ऊपर निकला तो ही तेजी है, अदरवाइज मार्केट 1940 से लेकर 2010 के बीच में ही मार्केट मूव करता हुआ दिखाई देगा। नेगेटिव क्रॉसओवर की तैयारी है, हाई वॉलेटिलिटी मार्केट में जल्द आने की उम्मीद है। तो टाइमिंग मार्केट एक सुस्त रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। इस ट्रेंड में आप नजर रखिए। गोल्ड में एक पुल बैक पॉसिबल 2010 के ऊपर ही हम नई तेजी मार्केट में आते हुए देखेंगे। इसके बाद अगर हम आते हैं तो चांदी है, चांदी के अंदर भी आप देख सकते हैं तेईस सत्तर के ऊपर नहीं जा पा रही है, बाईस बीस के नीचे नहीं जा पा रहा। मार्केट एक साइडवे तो एक नेगेटिव इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यहाँ पे अगर आप ट्रेंड लाइन पे एक ट्रेंड लाइन क्रिएट करते हैं तो आप देख सकते हैं मार्केट एक सीमित धीरे धीरे लोअर लो या हम बोल सकते हैं एक फ्लैग पैटर्न जैसा बनाने की कोशिश कर रहा है। तो टाइमिंग एक करेक्शन मार्केट के अंदर दिखाई दे रहा है। चांदी के अंदर भी जो 22-20 तक का लेवल एटलीस्ट एक बार दिखाना चाहिए नई तेजी के लिए। 200 मूविंग एवरेज की अगर हम बात करें तो वो बिल्कुल ही मार्केट इसी रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। वीकनेस थोड़ी बहुत आने की उम्मीद है मार्केट में, वॉल्टिलिटी बढ़ेगी ये हफ्ते के अंदर, जिसके चलते थोड़ा सा संभल के आपको ट्रेड करना चाहिए चांदी के अंदर भी। जब तक मार्केट तेईस सत्तर के ऊपर नहीं जाएगा, हाई पॉसिबिलिटी है कि हम मार्केट के अंदर एक पुल बैक देख सकते हैं। जब भी हमें सोने और चांदी में से एक को पिकअप करना है तो हम गोल्ड सिल्वर रेशियो को देखते हैं। अब गोल्ड सिल्वर रेशियो में अगर आप देखेंगे तो गोल्ड सिल्वर रेशियो के अंदर रिसेंटली हमने एक अच्छा खासा जंप देखा था बिकॉज इसराइल के कंसर्न की वजह से ये रैली अब बनी थी, बट अब प्राइजेस इस लेवल पे सस्टेन नहीं कर पा रहा है। एज ऑफ नाउ 85.20 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, अगर ये ब्रीच होता है तो डेफिनेटली 200 मूविंग एवरेज की तरफ हम मार्केट को जाते हुए देखेंगे। तो कुल मिला के यहाँ पे थोड़ा पुल बैक दिखाई दे रहा है, जिसका मतलब है गोल्ड के मुकाबले चांदी आउट परफॉर्म कर सकती है। तो एज ऑफ नाउ गोल्ड में गिरावट का एक ही कारण बन सकता है, जो वॉर प्रीमियम है वो कम होता है तो डेफिनेटली गोल्ड में करेक्शन आप देख सकते हैं। रेशियो में हाई वोल्टिलिटी है और नेगेटिव क्रॉसओवर ऑलरेडी बना हुआ है। इसके बाद एमसीएक्स बुलटेक्स पे आ जाते हैं हम लोग। एमसीएक्स बुलटेक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमने देखा था कि मार्केट में एक जंप आना चाहिए था, तो जो ऑलरेडी हमने एक जंप आने के बाद एक पुल बैक पॉसिबल है यहाँ पे, क्योंकि एक मल्टीपल टॉप यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो एज ऑफ नाउ 200 मूविंग एवरेज की तरफ मार्केट टाइमिंग एक करेक्शन लेता हुआ दिखाई देगा। उसके बाद ही वॉल्टिलिटी धीरे धीरे कम हो रही है डोमेस्टिक मार्केट पे, लेकिन जो ये पॉजिटिव क्रॉसओवर है वो अब कन्वर्ट हो चुका है नेगेटिव क्रॉसओवर में, जिसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये रेशियो में फॉल आएगा। और जब भी ये रेशियो में फॉल आती है तो हम बोल सकते हैं कि सोने और चांदी में भी एक थोड़ी बहुत गिरावट देखने मिल सकती है। तो थोड़ा संभल के रखिए, की लेवल के ऊपर जब तक मार्केट नहीं जाता एक करेक्शन दिखाई देगा। सोने की अगर हम बात करें तो सोना की लेवल के ऊपर वैसे भी ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो टाइमिंग हमें लगता है कि मार्केट एक दायरे में ही ट्रेड कर रहा है। 59,700 का सपोर्ट है और यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरे एक हफ्ते के अंदर साठ छह सौ के नीचे नहीं जा पा रहा है मार्केट, और कहीं ना कहीं हायर साइड पे भी अगर हम देखें तो प्राइजेस इकसठ पाँच सौ के ऊपर भी सस्टेन नहीं कर पा रहा है। तो नई तेजी के लिए इकसठ छह सौ के ऊपर होल्ड किया तो ही हम तेजी देख पाएंगे, अदरवाइज मार्केट ये जो दायरा है 59,700 से लेकर इकसठ पाँच सौ इसी दायरे में रहेगा। यहाँ पे जो पॉजिटिव क्रॉसओवर है वो खत्म हो के नेगेटिव की तरफ बढ़ रहा है। वॉल्टिलिटी एज ऑफ नाउ तो नहीं है, बट आने वाले टाइम में बड़ी वॉल्टिलिटी गोल्ड में भी बनते हुए दिखाई दे सकती है। तो कुल मिलाकर सोने के अंदर क्लियर ट्रेंड नहीं है, वेट एंड वॉच की अप्रोच बनाकर हमें चलनी चाहिए। वहीं अगर हम चांदी की अगर हम बात करते हैं तो चांदी के प्राइजेस के अंदर रिसेंटली हमने देखा मल्टीपल टॉप बनता हुआ दिखाई दे रहा है। प्राइजेस ने बार बार के अंदर 73,000 के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा। हाई वॉल्टिलिटी एक्सपेक्ट है, नेगेटिव क्रॉसओवर मार्केट में बना हुआ है। टाइमिंग हमने लगता है कि मार्केट जब तक 73,200 के ऊपर नहीं जाता है, टाइमिंग आप एक बड़ा करेक्शन का मूड ले सकते हैं। मार्केट के अंदर एक करेक्शन ड्यू है, संभल के ट्रेड कीजिए। जब तक 73,500 के ऊपर नहीं जाता है, हाई पॉसिबिलिटी है कि हम वापस प्राइजेस को 70 के आसपास का एक बेस बनाता हुआ देख पाएंगे। तो चांदी और सोने में क्लियरिटी नहीं है, लॉन्ग टर्म डेफिनेटली तेजी है, बट शॉर्ट टर्म में थोड़ा वेट एंड वॉच सोने और चांदी में करना चाहिए। इसके बाद हम आ जाते हैं एनर्जी मार्केट में, जहां पे इंटरनेशनल ब्रेंट की अगर हम बात करते हैं तो ब्रेंट के प्राइजेस में रिसेंटली एक गिरावट है, यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेना चाहिए। अभी भी वैसे नेगेटिव है, वॉल्टिलिटी है, बट इसराइल का न्यूज़ का कोई भी इंपैक्ट प्राइजेस पे पड़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। तो आई थिंक अगर ब्रेंट की बात करें तो 82.50, 83 के रेंज में मार्केट एक बार दिखा सकता है, बट ज़्यादा सस्टेन नहीं करेगा क्योंकि क्वार्टर फोर वर्ल्ड बैंक के हिसाब से, ओपेक मेंबर्स के हिसाब से डेफिसिट में रहना चाहिए, जो प्राइजेस को अपलिफ्ट कर देगा। तो टेम्परेरी मार्केट में गिरावट है। वहीं डब्ल्यूटीआई की अगर बात करें तो 200 मूविंग एवरेज के बिल्कुल करीब ट्रेड कर रहा है। 80 का साइकोलॉजिकल लेवल है। वॉल्टिलिटी धीरे धीरे हम हाई वॉल्टिलिटी जोन में मार्केट में जा रहे हैं। जिस ढंग से चॉपी इंडिकेटर नीचे आ रहा है, मतलब वॉल्टिलिटी बढ़ेगी, बट यहाँ पे हमने जो पॉजिटिव क्रॉसओवर देखा था वो अब नेगेटिव में बदल चुका है। As of now market negatively trade करता हुआ दिखाई देगा। थोड़ा बहुत टेक्निकली मार्केट बाउंस करने की कोशिश करेगा क्योंकि 200 मूविंग एवरेज के करीब है, बट सस्टेन नहीं करेगा। तो कच्चे तेल में यहाँ पे आप देखेंगे वैसे तो वैसे भी हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन फ्री फॉल वाली सिचुएशन एज ऑफ नाउ नहीं दिखाई दे रही है। वहीं नेचुरल गैस में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे रोल ओवर के बाद मार्केट में एक थोड़ा सा जो जंप हमारा था वो एक्सटेंड हो गया था। अब यहाँ से हमें लगता है 200 मूविंग एवरेज के करीब मार्केट एक बार दिखाना चाहिए, जो 3.14 का लेवल है। लो वॉलेटिलिटी मार्केट में बनी हुई है क्योंकि ये ज़्यादा ऊपर जा ही नहीं पा रहा है इंडेक्स, और वहीं नेगेटिव क्रॉसओवर फिर से बनने की तैयारी में है। तो थोड़ा बहुत पुल बैक आएगा, लेकिन ज़्यादा बड़ा पुल बैक मत समझिए, बिकॉज कहीं ना कहीं विंटर ऑनसेट हो चुकी है, जिसके चलते नेचुरल गैस को ओवरऑल सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा, बट एक बार थोड़ा पुल बैक वापस मिल सकता है। रेशियो वाइज अगर हम बात करें तो ये जंप आ रहा है, जिसका मतलब है कच्चा तेल थोड़ा बहुत रिकवर करता हुआ दिखाई दे सकता है as compare to natural gas. Natural gas में एक करेक्शन ड्यू है। यहाँ पे हमने पॉजिटिव क्रॉसओवर फिर से आते हुए देख पा रहे हैं। Volatility as of now low बनी हुई है, जिसके चलते प्राइजेस के अंदर कच्चा तेल थोड़ा फर्म दिखा रहा है नेचुरल गैस के मुकाबले, तो नेचुरल गैस में एक करेक्टिव डिप मिल सकता है या आ, कच्चे तेल में एक बड़ा जंप तैयारी है। एमसीएक्स की अगर हम बात करें तो मार्केट बिल्कुल 200 मूविंग एवरेज पे बंद दिया है। पैंसठ सौ अस्सी का इमीडिएट सपोर्ट हम बोल सकते हैं जो मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इससे पहले भी मार्केट ने पैंसठ सौ के आसपास का सपोर्ट दिखाया था। वॉल्टिलिटी हाई है बट अभी भी नेगेटिव साइन मार्केट के अंदर बना हुआ है। तो एज ऑफ नाउ अगर हम बात करें तो कच्चे तेल में वैसे तो पॉजिटिव न्यूज़ नहीं है, बट लड़ाई अगर आती है तो डेफिनेटली प्राइजेस पहले भी देखिए 200 मूविंग एवरेज का लेवल छुआ और फिर जंप कर गया, तो 200 मूविंग एवरेज के करीब प्राइजेस एक बार करेक्शन वापस लेता हुआ दिखाई दे सकता है। संभल के ट्रेड कीजिए, ऑप्शन में ट्रेड कीजिए, क्योंकि वॉल्टिलिटी डे बाय डे हम बढ़ते हुए देखेंगे। इसके बाद अगर हम नेचुरल गैस की अगर बात करते हैं तो नेचुरल गैस के अंदर मार्केट ऊपर जरूर गया था बट 300 के ऊपर जाता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। 278, 280 तक का एक पुल बैक मार्केट के अंदर पॉसिबल है, वहां तक एक बार डाउन साइड मार्केट वापस आता हुआ दिखाई देगा। लेकिन ध्यान रखिए विंटर काफी इंपॉर्टेंटली मूव कर रही है, जिसके चलते लोअर लेवल पे भी मार्केट टिकते हुए नहीं दिखाई देंगे। क्विकली पूरे बेस मेटल पे देख लेते हैं तो डेटा पॉइंट खराब है, राउंडिंग टॉप बना है मार्केट। अगर 712 के ऊपर जाता है तो डेफिनेटली हम 724 तक का लेवल देखेंगे और जिस ढंग से डेटा ये हफ्ते में दिखा रहा है हमें लगता है प्राइजेस फिर से एक बार 701 तक का पुल बैक दिखा रहा है। मैकडी वैसे पॉजिटिव है बट टाइमिंग मुझे लगता है मार्केट में एक बार पुल बैक वापस पॉसिबल है, उसके ऊपर आपको नजर रखना है। जिंक की अगर हम बात करें तो जिंक के प्राइजेस के अंदर भी हमने देखा कि प्राइजेस एक बड़े जोन में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। एज ऑफ नाउ मार्केट, हाँ माइन साइड हमने देखा तो नियर स्टार की दो माइंस है जिसमें हमने कहीं ना कहीं एज ऑफ नाउ एक सस्पेंशन देखा था, जिसके बाद मार्केट में एक बड़ा जंप भी आया था बट वो सस्टेन नहीं कर पाया। कुल मिला के 220 के ऊपर मार्केट पॉजिटिव ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जो 226 तक का लेवल हम मार्केट में देख सकते हैं। एज ऑफ नाउ वॉल्टिलिटी थोड़े से कमजोर है बट ट्रेंड लाइन थोड़ी पॉजिटिव ही दिखाई दे रहा है। तो रेंज 220 से लेकर दो सौ छब्बीस का रेंज रहेगा। बाय ऑन ड्रॉप की रणनीति में aggressive buying as of now करना नहीं है। बेस मेटल के अंदर कहीं पे भी करेक्शन दे सकता है बिकॉज डिमांड की वजह से तेजी नहीं है मार्केट के अंदर, जो तेजी बनी हुई है वो खाली आप मान के चलिए कि प्राइजेस के अंदर एक सेकेंड, यस, प्राइजेस के अंदर जो तेजी बनी हुई है उसका मुख्य कारण जो बना हुआ है वो as of now basically supply side disturbance की वजह से बना हुआ है। तो ओवरऑल लेड में भी आप देखिए मार्केट थोड़ा सपोर्ट जरूर है बट 184 से लेकर 187 के बीच में ही मार्केट मूव करता हुआ दिखाई देगा। लास्ट में अगर हम एल्यूमिनियम की बात करते हैं तो ये रेंज के बाहर निकलने की कोशिश करा, जिस ढंग से थोड़ी देर पहले मैंने बताया भी था कि विंटर्स आ रही है, अगर प्रोडक्शन कर्टलमेंट होता है तो aluminium will be the best pick, लेकिन नीचे में एक बार मार्केट करेक्शन देता हुआ दिखाई दे सकता है। अब क्विकली हम एग्री कमोडिटी पे आ जाते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड।
जहाँ पे सबसे पहले मेंथा है, मेंथा के अंदर रिकवरी बनी है, बाइंग करके चलिए 940 के ऊपर 960 तक के टारगेट। कॉटन के अंदर भी अगर हम देखें तो एक राउंडिंग टॉप बनने का नाम लिया था, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया, मार्केट में फिर से एक रिकवरी बन सकती है। आइस कॉटन की अगर हम बात करें तो आइस कॉटन के अंदर हमने देखा कि 80 के नीचे मार्केट इस वक्त ट्रेड कर रहा है, बट कहीं ना कहीं लोअर लेवल से वापस मार्केट के अंदर रिकवरी बनते हुए दिखाई दे सकती है। तो कुल मिलाकर कॉटन के अंदर market sideway to negative trade कर सकता है। कैस्टर कहीं ना कहीं बेस बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। कैस्टर के अंदर हमें लगता है कि मार्केट अगर सत्तावन सौ पचास का लेवल ब्रीच नहीं किया तो रिकवरी बन सकती है, ये लेवल पे प्राइजेस सस्टेन नहीं करेंगे। तो ओवरऑल हमें लगता है कि कॉटन कैस्टर के अंदर धीरे धीरे मार्केट एक पॉजिटिविटी बनाता हुआ दिखाई दे सकता है। कॉटन के बाद धनिया की अगर बात करें तो डिस्पाइट सभी मार्केट के अंदर गिरावट आई थी मसालों के अंदर, धनिया पॉजिटिवली ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो एज ऑफ now हम चार्टिकली भी देखें तो 200 मूविंग एवरेज के करीब मार्केट ट्रेड कर रहा है। आई थिंक के मार्केट के अंदर एक पॉजिटिविटी का गेन जो है वो कंटिन्यू रह सकता है, जो 7600 तक का लेवल दिखा सकता है। हल्दी के अंदर भी बेस बन चुका है, 13000 के नीचे जाएगा नहीं, 14500 तक का लेवल दिखा देगा। जीरे के अंदर एक पहली कैंडल ग्रीन की बनी है काफी समय के बाद, पेमेंट क्राइसिस की वजह से हमने एक बड़ा फॉल आते हुए देखा है। वेट एंड वॉच कीजिए, मार्केट ज़्यादा ऑलरेडी करेक्ट हो चुका है। फोर्टी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर ही हम इसमें पोजीशंस बनाएंगे। कॉटन सीड ऑयल केक की अगर बात करें तो मार्केट की रेजिस्टेंस को छू चुका है, एक करेक्शन मार्केट के अंदर ड्यू है। वेट एंड वॉच की रणनीति अपनानी चाहिए। गवार सीड गवार कॉम्प्लेक्स की अगर बात करें तो मार्केट एक सीमित दायरे में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो कुल मिलाकर मार्केट के अंदर हम देख सकते हैं कि एक करेक्शन जरूर मार्केट के अंदर ड्यू है, लेकिन एज ऑफ now गवार कॉम्प्लेक्स में कंसोलिडेशन रहेगा, जहाँ ग्यारह दो सौ तीन सौ के नीचे गवार सीड और गवार गम, गवार गम सॉरी और गवार सीड छप्पन सौ पचास के आसपास आने के बाद एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। धन्यवाद।